जब भी तुम्हारा हौसला आसमान तक जाएगा, याद रखना तुम्हारे पंख काटने जरूर कोई आएगा। तो मैं हूं तुम्हारी दीक्षा मैम। तो आज हम रफ्तार से उड़ान भरते हैं हमारे Lecture 1 की तरफ, जो है STRUCTURAL ORGANIZATION IN ANIMALS का Epithelial Tissue। तो आइए आज हम अपने गोल की तरफ थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो आज अपने आप को एक प्रॉमिस करो खुद को कि तुम एक डटकर पढ़ाई करोगे, हर चीज लर्न करोगे, बिल्कुल फालतू टाइम वेस्ट नहीं करोगे, एनसीईआरटी को पूरा रीड करोगे। तो चलो शुरू करते हैं हम हमारा टॉपिक बेटा, जो है Epithelial Tissue। तो सबसे पहले बताइए व्हाट इज अ tissue, क्या होता है tissue? आपने शुरू से ही सुना है कि tissue एक ग्रुप ऑफ सेल होता है, बहुत सारे सेल्स का बना होता है, सुना है ना, राइट? तो आज हम डेफिनेशन को थोड़ा और डिटेल में करेंगे। So what is a tissue? It's a group of cells, group of cells similar in, similar in structure, function and origin, structure, function and origin, along with, along with its, its, along with its intercellular matrix, intercellular matrix. मतलब ये कुछ सेल्स का झुंड का बना हुआ है, लाइक बहुत सारे सेल्स मिलकर एक tissue बनाते हैं, या बचपन से सुनते आ रहे हो। पर शर्त क्या है? शर्त ये है, ये जो सेल्स हैं ये देखने में सेम होने चाहिए, उनका स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए, वो काम सेम करें, वो काम सेम करें और उनका ओरिजिन सेम हो, और उनका ओरिजिन सेम हो। ओरिजिन से मतलब जब आप एम्ब्रियो थे तो वो सेम जर्म लेयर से आए, इसे, इसीलिए ये कंप्लीट डेफिनेशन होती है। और साथ में जो उसका इंटरसेलुलर सब्सटेंस है, मतलब सेल्स, दो सेल्स के बीच में जो प्रोटीन्स वगैरह हैं वो सारे भी होने चाहिए। तो यहाँ पर बनती है आपकी complete definition of the tissues. A group of cells similar in structure, function and origin along with its intercellular substance और द मैट्रिक्स, राइट? तो सबसे पहले, सबसे पहले ये tissue टर्म किसने दिया था? The term tissue, term tissue was, was coined by, was coined by Bichat. किसने दिया था ये नाम? ये नाम दिया था बाइकैट ने।
अगर हम एनिमल किंगडम की बात करें, एनिमल किंगडम में हम फाइलम्स पढ़ते हैं जैसे पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा। जब हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो सबसे सिंपलेस्ट वन आपका पॉरीफेरा होता है जिसमें सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है, और उसके बाद थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है जिसे हम कहते हैं tissue लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। तो आपके टिश्यूज अगर पूछें एनिमल किंगडम में सबसे पहले कहाँ पर आए थे, तो आप बोलोगे सबसे पहले आपके जो टिश्यूज हैं वो सिलियंट्रेटा में आए थे, right. So the first phylum, the first phylum with, with tissues, with tissues is Coelenterata, is Coelenterata. या कह लो सबसे पहले आपके जो टिश्यूज हैं वो सिलियंट्रिएटा में आए थे, राइट। अब बेटा, अब टिश्यूज क्या टाइप के होते हैं, what are the various types of tissue, let's see. अगर हम बात करें, अगर हम बात करें कि जो आपके टिश्यूज हैं वो कहाँ से आए हैं, कहाँ से आए हैं, उनका ओरिजिन क्या है, राइट। तो उस अकॉर्डिंग हमने टिश्यूज को फोर में क्लासिफाई किया है। कितने में क्लासिफाई किया है? फोर में किया है, right. So you have basic four types of tissues. You have epithelial tissue, you have connective tissue, you have muscular tissue and you have neural tissue, right. तो हमने टोटल ये चार tissue ही इस चैप्टर में पढ़ने हैं। पहला एपिथेलियल, दूसरा कनेक्टिव, तीसरा मस्कुलर, फोर्थ न्यूरल। अब जैसे आपकी जो बॉडी है पूरी, अगर मैं बोलूं आपकी पूरी बॉडी इन चार टिश्यूज से बनी है, हैरानी होगी बट दैट्स ट्रू। तो सारी बॉडी आपकी इन चार टिश्यूज की बनी हुई है। जैसे इमेजिन करो कि हमारी जितनी भी स्किन है, जो भी कवरिंग है या फिर लाइनिंग, लाइनिंग मतलब जैसे आपके स्टमक के अंदर जो, अ, वॉल है वो सारी लाइनिंग हुई, और ये सारी आपकी क्या हुई, कवरिंग, ये सारी एपिथेलियल की बनी है। इन सब के बीच में अगर मैं बोलूं पैकेजिंग करनी है ऑर्गन्स की, तो वो काम आपका कौन कर रहा है, कनेक्टिव। मसल्स तो आपको पता ही है, आपको मूवमेंट में हेल्प कर रही हैं, एंड न्यूरल इन सब बॉडी के ऑर्गन्स को क्या कर रहा है, कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। तो इन चार tissue से मिलकर हम बने हैं। अगर मैं बात करूं हमारी ओरिजिन की, किसकी बात करूं बेटा, ओरिजिन की, तो ओरिजिन इन सब टिश्यूज का अलग-अलग हुआ है। जब आप, जब आप एम्ब्रियो थे, क्या थे, एम्ब्रियो, एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में कुछ जर्म लेयर्स होती हैं। क्या होती हैं, जर्म लेयर्स, राइट। तो जर्म लेयर्स क्या होता है, सबसे पहले जब भी स्पर्म और ओवा मिलते हैं तो फर्टिलाइजेशन होती है और जाइगोट बनता है। अब ये जो जाइगोट है ये डिवाइड करके एम्ब्रियो बनाएगा। तो जो अर्ली एम्ब्रियो है उसमें जब कोई भी ऑर्गन नहीं बना होता तो ये जो सेल्स हैं जो स्टेम सेल्स की तरह होते हैं, ये जो सारे सेल्स हैं अभी डिफ्रेंशिएट नहीं हुए होते, तो ये सेल्स कुछ लेयर्स की फॉर्म में डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, इनको हम कहते हैं जर्म लेयर्स। आपके पास टोटल थ्री जर्म लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड मीजोडर्म। और यही कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म का।
अब इन तीनों जर्म लेयर से ही आपकी पूरी बॉडी के ऑर्गन बनेंगे। कह लो कि इन तीनों जर्म लेयर से ही ये सारे टिश्यूज बनेंगे। अगर मैं बात करूं Epithelial Tissue की, अगर मैं बात करूं Epithelial Tissue की, आपका जो Epithelial Tissue है इसकी ओरिजिन कहां से हुई है? इसकी ओरिजिन है बेटा ectoderm, mesoderm and endoderm, right. ये तीनों ही जर्म लेयर से बना है। अगर मैं कनेक्टिव Tissue की बात करूं और मस्कुलर Tissue की, ये दोनों ही किससे बने हैं? ये दोनों ही आपके, यस, ये मिडल लेयर से बने हैं जिसे हम कहते हैं मीजोडर्म। तो ये कहां से बना? मीजोडर्म से। ओके, ऑल्सो मस्कुलर Tissue ये भी कहां से बना? मीजोडर्म से। वेयर एज जो आपका न्यूरल Tissue है ये कहां से बना है बेटा? ये एक्टोडर्म से बना है। इसका ओरिजिन क्या है? एक्टोडर्म। तो ये सारे हम ओरिजिन लिख रहे हैं। क्या लिख रहे हैं बेटा? ओरिजिन। तो ओरिजिन लोकेशन के अकॉर्डिंग हमने इनको चार में डिवाइड किया है, एक epithelial, connective, muscular and neural. जो एपिथेलियल है वो सारी जर्म लेयर से बनता है, जो कनेक्टिव है वो मीजोडर्म से बना है, जो मस्कुलर है वो भी मीजोडर्म से, और जो न्यूरल है वो एक्टोडर्म से बना है, राइट। तो ये आपके चार टिश्यूज हैं और आज हम पढ़ेंगे Epithelial Tissue। Okay, so let's get started. So first of all Epithelial Tissue आपको कहां पर मिलता है? कहां पर मिलता है Epithelial Tissue? जैसे कि मैंने आपको बताया ये आपकी बॉडी के जैसे स्किन है तो ये कवरिंग्स और लाइनिंग्स की फॉर्म में मिलेगा। कैसे मिलेगा? ये जो Tissue है आपका, it is present, present in the form of, in the form of coverings and linings, right? Covering होती है जो बाहर की तरफ होती है जैसे स्किन, ठीक है। लाइनिंग जो अंदर की तरफ, जैसे आपका स्टमक है उसके अंदर की तरफ जो भी लगा हुआ है दैट्स योर लाइनिंग, फाइन। जैसे अगर आपको याद होगा तो जैसे म्यूकोजा होती है आपकी, fine, that is your Epithelial Tissue only. अगर मैं बात करूं Epithelial Tissue के सेल्स की, तो यहां पर बेटा जो ये Epithelial Tissue है ये सिंगल सेल की लेयर का भी बना हो सकता है, ये बहुत सारे लेयर्स का भी बना हो सकता है। So here the cells which are present, the cells can be present, cells can be present in the single layer, in the single layer और मल्टीपल लेयर, और मल्टीपल लेयर, राइट। जैसे अगर मैं बात करूं सिंगल लेयर की, अगर मैं बात करूं सिंगल लेयर की तो सेल्स की एक ही लेयर है लाइक दिस, Right, this is the single one. Okay, और ऐसे Epithelium को हम क्या कहते हैं? Simple Epithelium. क्या कहते हैं? Simple Epithelium. अगर मेरे पास बहुत सारे लेयर्स हैं सेल की, एक के ऊपर एक, लाइक this, तो ये क्या हुआ बेटा? ये हुई आपकी Compound Epithelium. ये क्या हुई आपकी? Compound Epithelium. दूसरी बात, अब मैंने सेल्स बनाए, क्या मैंने सेल्स के बीच में कोई भी स्पेस बनाई है यहाँ पर? There is no space. So दोनों सेल्स के बीच में स्पेस बहुत कम है, तो जो इंटरसेलुलर मैट्रिक्स है वो हम कहते हैं कि एब्सेंट है, राइट, या फिर बहुत कम है। तो अगर कोई पूछे क्या Epithelial Tissue में इंटरसेलुलर मैट्रिक्स होती है, तो आप बोलोगे वेरी लेस और absent, right. So here intercellular, intercellular matrix is absent और वेरी लेस, और वेरी लेस, राइट। दूसरी बात, आपके जो ये सेल्स होते हैं, अब ये बाहर की तरफ प्रेजेंट है, बाहर की तरफ ही प्रेजेंट है ना, अंदर की तरफ तो आपके मसल और कनेक्टिव Tissue हैं, तो इनके टूटने फूटने के चांसेस भी बहुत ज्यादा होते हैं। सो यहाँ पर बेटा एक बात जरूर याद रखना, that the wear and tear is very much. So here the cells can be destroyed easily. Why they can be destroyed easily? Because ये सेल्स कवरिंग और लाइनिंग में प्रेजेंट है। तो अगर ये जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, इनका तोड़फोड़ ज्यादा है, वियर टीयर ज्यादा है, तो मतलब हमें तो आज तक कभी भी हमारी हड्डी नहीं दिखी, राइट। तो कहने का मतलब ये है, ये जितनी टूटते हैं उससे ज्यादा ये बन भी जाते हैं। They have high power of regeneration, high power of regeneration, right? They are avascular. This tissue is avascular. Avascular का मतलब क्या होता है कि इसमें ब्लड सप्लाई नहीं है। Avascular, no blood supply, no blood supply. Why? क्योंकि इसमें ब्लड सप्लाई नहीं है, नेचर ने नहीं दी भाई। तो अगर ब्लड सप्लाई नहीं है तो ये नरिशमेंट कहाँ से लेगा, कहाँ से लेगा? अभी देखते हैं। अगर मैं ये स्ट्रक्चर बनाऊं बेटा Tissue का, ये इसमें सेल्स हैं, if these are the cells, right, ये सेल्स हुए। इसके नीचे हर एक सेल्स को बैठने के लिए एक सीट चाहिए और इस सीट को हम कहते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। क्या कहते हैं? Basement membrane. This basement membrane is made up of two things. एक लेयर यहां पर होती है बेटा ग्लाइकोप्रोटीन की, किसकी बनी है ये? ग्लाइकोप्रोटीन की। इसे हम कहते हैं बेजल लेमिना। क्या कहते हैं? Basal lamina. इसके नीचे एक लेयर और होती है फाइबर्स की, इसे हम कहते हैं रेटिकुलर लेमिना। क्या कहते हैं? Reticular lamina. So let's see here. So this layer is basal lamina. किसकी बनी है ये? प्रोटीन्स की, लाइक ग्लाइकोप्रोटीन। ग्लाइको ग्लाइकोप्रोटीन्स क्या होते हैं? वो protein which is conjugated with sugar, glyco word हम शुगर के लिए यूज करते हैं। And this layer, this layer is your reticular lamina. Reticular lamina ये किसकी बनी है? ये बनी है फाइबर्स की। और ये दोनों लेयर्स को हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं? Basement membrane. क्या कहते हैं? Basement membrane. ये जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, वो क्या है? ये इलास्टिसिटी प्रोवाइड करती है, सपोर्ट प्रोवाइड करती है और ये एक्सचेंज में भी हेल्प करती है। किसका एक्सचेंज? Let's see. तो बेटा आपके बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे अगला Tissue होगा और इस Tissue का नाम क्या है? Connective tissue. क्या नाम है? Connective tissue. So this is your connective tissue. And connective tissue, and connective tissue it is vascular. इसमें ब्लड सप्लाई होता है, तो इसमें ब्लड सप्लाई है, राइट? और न्यूरोनल सप्लाई भी है जो कि ऊपर एपिथेलियम तक जाती है। ये एपिथेलियल के सेल्स हैं। कौन से सेल्स हैं बेटा ये? Epithelial cells, right? ये क्या है बेटा? नर्व्स हैं। Okay, and this is the blood vessel. अब बेटा मैंने कहा कि आपका जो एपिथेलियम है वो एवैस्कुलर है, तो मतलब अब उसमें नरिशमेंट कैसे जाएगा? यहाँ पर जो आपका कनेक्टिव Tissue है, this entire is a connective tissue, this connective tissue it has blood vessel. इस ब्लड वेसल से सारा खाना उसका डिफ्यूज होकर बेसमेंट मेम्ब्रेन से गुजरता हुआ एपिथेलियल सेल्स को जाएगा, and this is how the cells are going to derive the nutrition, as simple as that, right? So याद रखना ये बात, यहाँ पर एपिथेलियम दो तरह की होती है, simple epithelium and compound. Simple epithelium में एक ही लेयर होता है सेल का एंड कंपाउंड में बहुत सारे लेयर होते हैं सेल्स के। ये जो सेल्स हैं वो लाइनिंग्स में या कवरिंग्स में होते हैं जिससे उनकी तोड़फोड़ ज्यादा होती है एंड उतने ही ज्यादा ये बन भी जाते हैं, so they because they have the high power of regeneration. Next, next बेटा इंटरसेलुलर जो सब्सटेंस है दो सेल के बीच में वो बहुत ही ज्यादा कम होता है, right? Okay, so this was about the introduction of your epithelial tissue. Moving further to the classification of tissue. अब मैंने आपको एक सिंपल क्लासिफिकेशन तो बता दी, क्या क्या बताया मैंने? यस, yes, क्या बताया मैंने आपको? बताया कि आपके जो यहाँ पर टिश्यूज हैं ये दो तरह के हैं, एक सिंपल एक कंपाउंड, राइट? इधर देखो, द, यहाँ पे क्या बताया, एक सिंपल एक कंपाउंड, ओके। अब यहाँ पर हमने किस वे में इनको क्लासिफाई किया है? हमने किया है on the basis of number of layers, on the basis of number of layers, on the basis of number of layers, on the basis of number of layers you have two types of tissues. एक का नाम क्या है? यस, कौन सा Tissue है ये बेटा? Epithelium. कौन सा Tissue की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर? Epithelial tissue. Okay, so do not get confuse. एक है सिंपल जिसमें एक ही लेयर है और दूसरा है कंपाउंड जिसमें बहुत सारी लेयर है, right? So we have compound epithelial tissue and then we have simple epithelial tissue. Okay, so let's just write down, it has many layers of cells and this has single layer of cell, single layer. Okay, आपका जो Simple Epithelium होता है इसका मेनली काम क्या होता है? इसका काम होता है चीजों को पास करवाना। अब वो सिर्फ एक ही सेल की लेयर का बना है तो चीजें आराम से क्या हो सकती हैं बेटा, पास हो सकती हैं। कंपाउंड बहुत सारी सेल का लेयर का बना है तो उसमें से चीजें पास नहीं हो सकती। तो फिर कंपाउंड का फंक्शन क्या है? उसका फंक्शन है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। क्या करना? प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। फाइन। सो here आपके पास Simple Epithelium में फर्दर और भी टाइप्स होते हैं। Let's see और क्या है। जैसे बेटा आपके पास यहाँ पर एक है, yes, squamous, cuboidal, columnar, ciliated. Ciliated is further divided into two, the columnar ciliated and cuboidal ciliated, and then we have the pseudo stratified, which is also further divided into two. One is columnar and another is columnar ciliated, right? अभी मैं आपको सिर्फ क्लासिफिकेशन बता रही हूँ, आगे हम इनको डिटेल में करेंगे। अगर हम कंपाउंड की बात करें, अगर हम कंपाउंड की बात करें, यहाँ पर क्लासिफिकेशन का तरीका अलग है। यहाँ पर अगर आपको दिख रहा होगा हमने यूजुअली शेप की बेसिस पे ही उसे हमने क्लासिफाई कर दिया। अगर जो सेल फ्लैट है तो स्क्वैमस, क्यूब लाइक है तो क्यूबॉइडल, सिलिया है तो सिलिएटेड। ओके, अगर हम इसकी बात करें जो Compound Epithelium की, इसको जो हमने क्लासिफाई किया है, किया है ऑन द बेसिस ऑफ क्या सेल स्ट्रेच हो रहे हैं या नहीं, या जब वो ऑर्गन स्ट्रेच हो रहा है तो वो जो सेल है वो अपनी शेप चेंज कर रहे हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पर हमने जो बेटा क्लासिफिकेशन करी है, हमने क्लासिफिकेशन करी है on the basis of change of shape of cell, change of shape of cell, right. तो यहाँ पर अगर हम देखें, सबसे पहला हमारे पास है स्ट्रैटिफाइड और दूसरा ट्रांजिशनल। दूसरा क्या है हमारे पास यहाँ पे? Transitional. So we have two types of, we have two types of, uh, further epithelium in the compound. One is stratified. यहाँ पर सेल्स अपनी शेप चेंज नहीं करेंगे जब वो स्ट्रेच होंगे, और इधर वो अपनी शेप चेंज करेंगे। So they do not change shape on stretching. Okay, so this is further divided into the other types of epithelium on the basis of shape of the cells. Like we have squamous, we have cuboidal, we have columnar, and then we have columnar ciliated. Whereas transitional एक ही होती है। So बेटा ये different types हैं हमारी epithelium की, right? So we have the simple epithelium and the compound epithelium. So here comes one question, बीच बीच में हम क्वेश्चन करते रहेंगे, ठीक है? ओके, अगर कोई पूछे ऐसे Epithelium जिसमें सेल्स बहुत ज्यादा टाइटली पैक हैं तो आप क्या बोलोगे? तो आप बोलोगे वो है आपकी Epithelial Tissue। अभी बताना बेटा, यहाँ पर जो इंटरसेलुलर मैट्रिक्स है वो बहुत कम है, यहाँ पर बताया ना why it is absent, because cells are tightly packed. The cells, they are tightly packed. Okay, alright. Next question, next question इसमें से कैसे बन सकता है? अगर कोई पूछे कि आपकी Epithelial Tissue कहाँ पर होती है, कहाँ पर होती है? In the form of covering and linings. Next question, next question बेटा, अगला, अ, आपकी जो Stratified Epithelium है, जो आपकी Stratified Epithelium है उसे स्ट्रैटिफाइड क्यों कहते हैं? ये तो बेसिक सा क्वेश्चन पूछ रही हूँ, NEET टाइप नहीं है। स्ट्रैटिफाइड क्यों बोलते हैं? स्ट्रैटा का मतलब होता है लेयर्स। क्या मतलब होता है स्ट्रैटा का? लेयर्स। ओके, तो ये याद रखना क्योंकि आगे काम आएगा। स्ट्रैटा का मतलब होता है layers. Okay, all right, moving further, next. तो हम अब शुरू करेंगे सिंपल का। आपको मैंने एक चीज बताई थी, क्या बताई थी? सिंपल का मेनली काम क्या होता है? सिंपल का मेनली काम क्या होता है? Simple has no role to play in protection. Simple का कोई भी काम प्रोटेक्शन में नहीं होता, वो किसका होता है? कंपाउंड का। तो ये क्या करता है, जो आपका Simple Epithelium है, ये इसका रोल है बेटा सबसे ज्यादा कहाँ पर? डिफ्यूजन और सिक्रीशन। डिफ्यूजन, सिक्रीशन इसमें है। Play no role in protection, play no role in protection. और ये कितनी लेयर्स का बना होता है? ये सिंगल लेयर का बना होता है, राइट। तो इसमें जो हम सबसे पहला डिस्कस करेंगे वो है आपका स्क्वैमस। तो जो स्क्वैमस होती है, स्क्वैमस वर्ड कहाँ से है? स्क्वाटा से। स्क्वाटा का मतलब होता है फ्लैट, जैसे मछली के वो नहीं होते ऊपर, क्या कहते हैं उनको, अरे क्या कहते हैं मछली के डा <laughs> तो मछली के ऊपर बेटा ये बने होते हैं ना उसके, यस। तो यहाँ से वर्ड हमने फ्लैट होते हैं बिल्कुल, तो यहाँ से हमने वर्ड क्या लिया है? स्क्वाटा लिया है, ओके। तो ये जो आपका स्क्वैमस Epithelium है, इसमें सबसे बड़ा कैरेक्टर क्या है, इसे हम कहते हैं कि इसमें जो सेल्स हैं वो बिल्कुल क्या है, फ्लैट सेल्स हैं। कौन से सेल्स प्रेजेंट है बेटा? Flat cells present. And the cells, and the cells they are irregular in shape, irregular in shape, perfectly round नहीं है। आप ऊपर से देखोगे तो आपको पॉलीगोनल दिख रहे हैं। कैसे दिख रहे हैं बेटा? पॉलीगोनल दिख रहे हैं। तो ऊपर से ये क्या है बेटा? पॉलीगोनल सेल्स, मतलब which has various side. And इनका यूजुअली काम क्या होता है? इनका यूजुअली काम ये होते ही वहाँ पर है जहाँ पे हमें किसी चीजों का एक्सचेंज करवाना है, डिफ्यूजन करवाना है। So what is their basic function? They, they perform a function of diffusion and exchange. And exchange. हमारी बॉडी में बेटा कहाँ पर एक्सचेंज होता है गैसेस का? You all know it is present और it is, it happen in the alveoli. कहाँ पर होता है बेटा? एल्वियोलाई। तो एल्वियोलाई में आपको स्क्वैमस मिलेगा डिफ्यूजन मेम्ब्रेन में। इसके अलावा आपको ये ब्लड वेसल्स में भी मिलेगी। और जो Epithelium, जो स्क्वैमस Epithelium ब्लड वेसल में होती है, हम उसे क्या कहते हैं? एंडोथीलियम। क्या कहते हैं बेटा? एंडोथीलियम, राइट। इसके अलावा ये आपको बोमेन्स कैप्सूल में भी मिलेगी, Bowman's capsule, right. And it is also present in peritoneum. Peritoneum क्या होता है? ये एक डबल लेयर प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है आपके ऑर्गन्स के around, like your pleura around lungs and your pericardium around heart. तो वैसे ही ये जो पेरिटोनियम है इसमें भी कौन सी Epithelium होती है, वो किसकी लेयर्स बनी है? स्क्वैमस की बनी है। फाइन। दूसरी बात, इस Epithelium के लिए हम एक टर्म यूज करते हैं, that is pavement membrane और Epithelium. पेवमेंट मेम्ब्रेन का मतलब क्या हुआ बेटा? पेवमेंट होता है रास्ता जहाँ पर हम चलते हैं। तो अगर आप देखोगे ये सेल्स कैसे दिखते हैं, they look like tiles. Cells look like tiles.
और पेवमेंट पे टाइल्स ही लगी होती हैं, पेवमेंट रास्ता चलने वाला, वहां पर टाइल्स ही लगी होती हैं, इसलिए इसे हम पेवमेंट मेम्ब्रेन या पेवमेंट एपिथेलियम भी कह देते हैं। दूसरा, इसे हम टीजलेटेड एपिथेलियम भी बोलते हैं। टीजलेटेड एपिथेलियम वो होती है जिसमें जो सेल्स हैं उनका जो शेप है, जिन उनकी जो वॉल्स हैं बेटा वो इरेगुलर हो, लाइक दिस, परफेक्टली राउंड ना हो बट इरेगुलर वॉल्स हो। कैसी हो बेटा? इरेगुलर वॉल्स। अभी क्या है ना, the cells they are irregular in shape, तो उस एपिथेलियम को हम टेजलेटेड एपिथेलियम भी कहते हैं and it is particularly found in the peritoneum. कहां पर मिलती है पर्टिकुलरली? पेरिटोनियम में, राइट। सो अगर कोई पूछे आपका स्क्वैमस एपिथेलियम कहाँ होता है, आप बोलोगे ब्लड वेसल्स, एल्वियोलाई, और कुछ याद होना हो ये दोनों जरूर याद करने हैं, ठीक है। दूसरा, फ्लैट सेल होते हैं, इरेगुलरली शेप होते हैं, ऊपर से आपको पॉलीगोनल दिखेंगे, इधर साइड से आपको फ्लैट दिखेंगे। So this is your squamous epithelium, right. Next बेटा, नेक्स्ट है क्यूबॉइडल एपिथेलियम। क्यूबॉइडल में जो सेल्स हैं बेटा उनकी शेप क्या होगी, दिख रहे हैं आपको, the cells they are cube like. कैसे सेल्स हैं? The cells they are cube like, cube like cells. This epithelium is associated mostly with secretion and absorption. Secretion and absorption. जहां पर भी आपको चीजों को अब्जॉर्ब करना है, सिक्रीट करवाना है, वहां पर आपको क्यूबॉइडल एपिथेलियम मिलेगी। तो कहां पर बेटा सिक्रीशन अब्जॉर्प्शन होती है? आपकी पीसीटी में, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये क्या चीज है बेटा? It's a part of your nephron. Nephron में एक ट्यूब्स होती हैं, उसमें जो सबसे पहली ट्यूब होती है वो पीसीटी होती है। इंटरेस्टिंग बात इसमें क्या है कि ये जो एपिथेलियम पीसीटी में होती है ये ब्रश बॉर्डर्ड है। क्या है बेटा ये? ब्रश बॉर्डर्ड। क्या होता है ब्रश बॉर्डर्ड? आपके कई बार जो सेल्स होते हैं, आपके कई बार जो सेल्स होते हैं उनकी एक्सटेंशंस बन जाती हैं, finger like extensions, plasma membrane की फिंगर लाइक एक्सटेंशन, जिसे आप क्या कहते हो? माइक्रोविलाई। क्या कहते हो बेटा इन्हें? माइक्रोविलाई कहते हो, right. So these are microvilli, okay. So जिस भी एपिथेलियम में ये माइक्रोविलाई होगी, जिस सेल्स में माइक्रोविलाई होगी, वो एपिथेलियम आपकी क्या कहलाएगी? वो कहलाएगी ब्रश बॉर्डर्ड एपिथेलियम। क्या कहलाएगी? Brush bordered epithelium. So PCT में याद रखना, exclusively in PCT brush bordered simple cuboidal epithelium is present. इसके अलावा ये आपको बेटा कहां पर मिलेगा? स्मॉलर Smaller ducts of salivary gland, salivary gland and pancreas, and pancreas. तो पैनक्रियास की जो छोटी-छोटी डक्ट्स होती हैं, दो तरह की डक्ट, एक बड़ी एक छोटी। छोटी में Simple Epithelium होती है, सिंपल में भी कौन सी क्यूबॉइडल, एंड बड़ी में Compound Epithelium होती है। इसके अलावा ये बेटा आपको थायराइड के फॉलिकल्स में भी मिलेगा। थायराइड ग्लैंड का नाम सबने सुना होगा, उसमें छोटे-छोटे वेल्स होते हैं, उसमें आपकी क्यूबॉइडल Epithelium प्रेजेंट होती है। इसके अलावा जो आपके जर्म सेल्स होते हैं, जर्म सेल्स वो एक एपिथेलियम से आते हैं जिसे हम कहते हैं जर्मिनल Epithelium. क्या कहते हैं बच्चे से हम? जर्मिनल Epithelium. ये जर्मिनल Epithelium में भी कौन से सेल्स होते हैं? यस, ये कहाँ पर होती हैं? ये होती हैं टेस्टीज एंड ओवरीज में। ये भी बेटा आपकी, यस, ये भी आपकी क्या होती है? Cuboidal Epithelium. Interesting, yes. So हमने स्क्वैमस किया सिंपल, हमने सिंपल क्यूबॉइडल किया। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगली करेंगे, that is yes your columnar, that is your columnar Epithelium. Column word सुने, कॉलम, कॉलम क्या होते हैं? जब बिल्डिंग लगती है तो पिलर्स उसमें खड़े करे जाते हैं ना सपोर्ट के लिए, तो वो लंबे लंबे होते हैं, तो उनको कॉलम कह देते हैं। तो उन्हीं कॉलम से इन सेल्स का नाम इंस्पायर्ड है, क्योंकि ये सेल्स अगर आप देखोगे they are very tall cells, लंबे लंबे सेल्स हैं बेटा। तो यहाँ पर याद रखना ये सेल्स क्या है बेटा? Tall cells, they are tall cell. अब लंबे हैं तो इनका जो न्यूक्लियस होता है ना वो नीचे होता है, at the base. So nucleus is present यहाँ पर, लाइक नीचे, मोस्टली नीचे, ठीक है। So nucleus present at base, present at base, okay. इनका मेनली जो काम होता है वो ग्लैंड्स में होता है। कहाँ पे होता है बेटा? ग्लैंड्स में। सो दे सिक्रीट, इनका काम सिक्रीशन में है, ये चीजों को सिक्रीट करेंगे। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं ये ग्लैंड्स में होता है, तो आपकी ग्लैंड्स कहाँ पर होती हैं? यस, जो आपके एंजाइम बनाती हैं इंटेस्टाइन में एंड स्टमक में। So they form, yes, they are the part of gastric glands. Gastric glands क्या है? The glands which are present in the stomach. And intestinal glands क्या है? The glands which are present in the intestine.
which are present in the intestine, right? इनके साथ साथ कभी एक स्पेशल सेल भी जुड़े होते हैं। मान लो अगर ये आपका लंबा सेल कॉलुमनार सेल है तो इनके साथ कुछ स्पेशल सेल भी जुड़े होते हैं, लाइक दिस। इन सेल को हम क्या कहते हैं बेटा? Because they look like, how do they look like? They look like a wine glass. और वाइन ग्लास का दूसरा नाम क्या है? Goblet glass. तो ये गॉबलेट की तरह दिखते हैं, तो इनको हम गॉबलेट सेल कहते हैं। And their function is to secrete mucus. क्या सिक्रीट करता है बेटा ये? Yes, what do it secrete? It secretes mucus. It secretes mucus, right? Okay, so बेटा ये रहा आपका columnar epithelium, and columnar epithelium usually glands में होता है, लंबे लंबे इसमें सेल्स होते हैं। आगे सिलिएटेड, सिलिएटेड एपिथेलियम में क्या होगा? सिलिएटेड एपिथेलियम में सिलिया होंगे, सिलिया आर प्रेजेंट, सिलिया होते हैं। सिलिया क्या होता है? अब माइक्रोविलाई और सिलिया में क्या फर्क होता है? माइक्रोविलाई आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन की एक्सटेंशन होते हैं लाइक दिस, एंड सिलिया एक प्रॉपर हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो नीचे एपरेटस से निकलता है और ये मोटाइल होता है, ऐसे हिलता है। तो जब भी ये हिलेगा ये चीजों को प्रोपेल करेगा, और चीजें कहाँ प्रोपेल करनी है? आपके ट्रैकिया में, आपके फिलोपियन ट्यूब में करनी है ना, राइट। तो बेटा यहाँ पर क्या है, आपके जो रेस्पिरेटरी ट्री होता है, मतलब respiratory tract like bronchi, bronchioles, उसमें जब कोई डस्ट पार्टिकल चला जाता है तो आपके जो ये सिलिया है उसे प्रोपेल बैक कर देते हैं ऐसे। या फिलोपियन ट्यूब की अगर मैं बात करूं, उसमें एग को मूव करके यूट्रस की तरफ लेकर आना है, तो वहां पर भी क्या चाहिए? सिलिया चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया सिलिएटेड एपिथेलियम दो तरह की है, एक कॉलुमनार और दूसरी क्यूबॉइडल। अब आप इसके नाम से जान चुके होंगे कि क्यूबॉइडल में क्यूब लाइक सेल्स होंगे। कौन से सेल्स होंगे? क्यूब लाइक। बट इनमें भी क्या होगी बेटा? सिलिया। यहां पर क्या है? ये सिलिएटेड कॉलुमनार, तो इसमें कौन से सेल्स होंगे बेटा? टॉल सेल्स होंगे विद सिलिया। तो आपकी जो कॉलुमनार है बेटा ये आपको मिलती है larger bronchioles, larger bronchioles and fallopian tube. कहां मिलती है? Fallopian tube. Whereas cuboidal आपको मिलते हैं आपके छोटे छोटे ब्रोंकियोल्स में। देखो आपका जो ट्रैकिया है वो खुलता है ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई खुलते हैं ब्रोंकियोल्स में। पहले बड़े ब्रोंकियोल होते हैं फिर छोटे होते हैं। तो पूरे रेस्पिरेटरी ट्री में अलग-अलग टाइप की एपिथेलियम प्रेजेंट होती है। सो हियर द सिलिएटेड, इसका काम क्या है सिलिएटेड का? यस, इट मूव्स और प्रोपेल्स आउट सब्सटेंसेस।
In a specific direction, in a specific direction. Okay, जैसे फेलोपियन ट्यूब में क्या मूव करना है, ओवा मूव करना है, वेयर एज रेस्पिरेटरी ट्री में म्यूकस जो थूक आती है वो मूव करना है। फाइन, ओके, ये थी बेटा आपकी सिलिएटेड। तो अब हम देखेंगे स्यूडो स्ट्रैटिफाइड। स्यूडो स्ट्रैटिफाइड क्या होता है? स्यूडो का मतलब होता है फॉल्स। क्या होता है बेटा? फॉल्स। स्ट्रैटिफाइड का मतलब होता है layers. So they actually are simple epithelium. Simple epithelium में ही आते हैं बिकॉज इनमें एक ही लेयर है सेल्स की, but they appear to be multi layer. They appear to be multi layer. They appear to be multi layer, right? Okay, so होता क्या है यहाँ पर, आपके पास जो सेल्स है ना, एक तो इसमें टॉल सेल्स होते हैं like your columnar, right, like this. इनके बीच बीच में कुछ छोटे सेल्स होते हैं जिनका नाम है बेजल सेल्स। क्या है? Basal cell. और नीचे होगी बेसमेंट मेम्ब्रेन, नीचे होगी बेसमेंट मेम्ब्रेन, राइट। तो ये जो सेल है लंबे वाले सेल, ये एपेक्स मतलब ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो हम इनको कहते हैं एपिकल सेल्स। वेयर एज जो नीचे की तरफ है ये है बेजल सेल्स। एक क्राइटेरिया होता है कि अगर सारे सेल्स, सारे सेल्स बेसमेंट मेम्ब्रेन से अटैच हैं तो वो Simple Epithelium है। अगर सिर्फ नीचे वाली लेयर अटैच है तो वो क्या है आपके Compound Epithelium मल्टी लेयर के केस में। पर जब आप इनको माइक्रोस्कोप में देखते हो आपको दो लेयर दिखेंगी क्योंकि एक न्यूक्लियस ऊपर है एक नीचे है। It will appear like multi layer, but actual में ये क्या है? एक्चुअल में ये क्या है बेटा? ये बिल्कुल एक सिंगल लेयर है सेल्स की। क्या है ये? Single layer. So here because it appears, it appears like multi layer, तो इसीलिए हमने इसको कह दिया कि ये झूठी मल्टी लेयर है, बट एक्चुअल में है क्या ये? Simple Epithelium. स्यूडो स्ट्रैटिफाइड में बेटा दो तरह की स्यूडो स्ट्रैटिफाइड आती है, एक कॉलुमनार, कॉलुमनार सिलिएटेड एंड दूसरी columnar non ciliated. Columnar non ciliated आपको इसके नाम से पता चल गया होगा। कॉलुमनार सिलिएटेड में सिलिया प्रेजेंट होगा और टॉल सेल प्रेजेंट होंगे, राइट। जैसे मान लो ये है तो इसके पे ऊपर ऐसे ऐसे लंबे लंबे सिलिया प्रेजेंट होंगे। वेयर एज आपके कॉलुमनार नॉन सिलिएटेड के केस में सिलिया एब्सेंट होगा, सिलिया एब्सेंट होगा। होंगे क्या? टॉल सेल, जो पहले बनाया था वो नॉन सिलिएटेड। तो आपका जो सिलिएटेड है ये आपको मिलता है ट्रैकिया एंड ब्रोंकाई में, राइट। वेयर एज your columnar non ciliated ये आपको कहाँ मिलता है? The ducts of parotid gland. Parotid gland क्या है? It's a type of a salivary gland, Olfactory epithelium, what is olfactory epithelium? ये आपके नोज में होती है ऑल्फैक्टरी Epithelium. इसके अलावा ये आपको कहां पर मिलता है? एपिडाइडमिस में, एपिडाइडमिस में। Also, also you will find it in the male urethra, in the male urethra. Okay, तो ये रहा आपका स्यूडोस्ट्रैटिफाइड और यहां पर आपका खत्म होता है Simple Epithelium. तो नेक्स्ट क्या है बेटा आपका Compound Epithelium. Simple Epithelium का काम था डिफ्यूजन करवाना, सिक्रीशन कराना, एक्सचेंज कराना, चीजों को पास करना, क्योंकि वो क्या थी, एक सिंगल लेयर थी। वेयर एज जो Compound Epithelium है, क्योंकि ये मल्टी लेयर है, तो इसका काम क्या होगा? It will provides protection, it will provide protection, right? Hence yes, क्योंकि ये क्यों है multi layer, so hence it will provide protection. That's a multi layer, इसमें बहुत सारे लेयर्स होंगी और सिर्फ नीचे वाली layer will be attach to basement membrane. कैसे? अगर ये बहुत सारे सेल्स हैं बेटा और ये बेसमेंट मेम्ब्रेन है, इसके ऊपर भी और सेल्स होंगे, तो सिर्फ ये वाली, ये वाली layer, this one basal layer of cells will be attached to the basement membrane. तो ये डिफरेंस होता है आपके कंपाउंड में और सिंपल में। अगर हम Compound Epithelium की बात करें, इसको हमने कैटेगराइज किया था, yes we have categorize the Compound Epithelium. एक था बेटा आपका स्ट्रैटिफाइड और दूसरा था transitional. One was stratified, another was transitional. On the basis of what? On the basis of कि जब आप स्ट्रेचिंग करते हो तो क्या सेल्स अपनी शेप चेंज करते हैं या नहीं। तो यहां पर आपके पास एक है स्ट्रैटिफाइड। स्ट्रैटिफाइड में हमने फर्दर टाइप्स करे थे, फर्दर टाइप्स करे थे, like we have squamous, we have columnar, we have cuboidal, we have columnar ciliated, right? अगर हम बात करें बेटा स्क्वैमस की, स्क्वैमस फर्दर टू टाइप्स की है। एक है यहाँ पर कीराटिनाइज्ड और दूसरी है नॉन कीराटिनाइज्ड, राइट? सिंपल। तो अभी हम शुरुआत करेंगे with the stratified one which is multi layered, और ये सेल्स अपनी शेप चेंज नहीं करेंगे on stretching. Let's move ahead. तो स्क्वैमस वर्ड क्यों आया है? जैसे कि हमने सिंपल स्क्वैमस में किया था, यहां पर भी जो सेल्स होंगे वो फ्लैट होंगे, बट कौन से cells? Upper layer of cells. बहुत सारी लेयर्स है ना सेल की, बट जो सबसे ऊपर वाली लेयर होगी, सबसे ऊपर वाली लेयर वही फ्लैट सेल्स की होगी, right? So upper layer of cells, Upper layer of cells are flat like tile, like tile. So let's see the diagram of a stratified epithelium. देखें, देखो बेटा, सबसे पहले आपको भी पता है एक बेसमेंट मेम्ब्रेन तो होगी ही होगी, right? There will be a basement membrane. So this is a basement membrane. इसके ऊपर सारे सेल्स होंगे, इसके ऊपर सेल्स होंगे। तो सबसे नीचे वाली लेयर, सबसे नीचे वाली लेयर को हम कहते हैं stratum germinativum, stratum germinativum, right? So जो सबसे नीचे लेयर होती है सेल्स की उसे स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम कहते हैं। और जो नीचे है ये किसके ऊपर रेस्ट कर रही है? ये बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर रेस्ट कर रही है। So this is the basement membrane, basement membrane. And what is this? This is the stratum germinativum, germinativum. उसके ऊपर जो सेल्स की लेयर है, ये सेल्स पॉलीगोनल सेल्स हैं, ये सेल्स पॉलीगोनल सेल्स हैं। What are polygonal cells? The cells with different types of shape. इनकी जो शेप होती है वो अलग-अलग होती है, राइट? मतलब इनकी जो साइड्स हैं वो बहुत सारी हैं। Polygonal with a number of sides. So these cells, they are polygonal, right? ये पॉलीगोनल सेल्स हैं। अब जो अपर मोस्ट लेयर होगी सेल्स की वो क्या होगी? वो होगी आपकी फ्लैट सेल्स की layer, like this, right? This is flat cell की layer, squamous cells. These are squamous cells. Okay, these are squamous cells. All right, so let's label it up. So these are squamous cells. These cells are polygonal cells. Fine. अब तो ये बेटा बीच में कौन सी लेयर है? बीच में जो सेल्स की लेयर है that is the polygonal cells. Okay, let's just fill it up. It is showing that इसमें न्यूक्लियस है। ओके, चलो अब बेटा यहाँ पर क्या चीज है जो आपकी स्क्वैमस है, हमने किया था ये दो टाइप की है, एक है कीराटिनाइज्ड और दूसरी है नॉन कीराटिनाइज्ड।
Fine. So what's the difference? देखो केराटिन एक प्रोटीन होता है जो आपकी स्किन में होता है, जो आपके बालों में भी होता है, right? More the keratin the healthier the your hair is. Fine. तो आजकल तो ट्रीटमेंट भी होता है बालों का केराटिन वाला, लड़कियों को तो जरूर पता होगा ये। तो होता क्या है बेटा, ये जो केराटिन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है आपके स्किन के ऊपर। वाई? बिकॉज ये आपको एक वाटरप्रूफ कवरिंग देती है, आपकी स्किन को मैकेनिकल एब्रेजिंग से बचाती है। मतलब जैसे किसी ने ऐसे कहते हैं ना वो नाखून मार दिए, तो हर टाइम तो आपको खून नहीं आता ना, क्यों? क्योंकि ऊपर बहुत मोटी लेयर है और वो लेयर डेड सेल की लेयर है। तो होता क्या है, अगर मैं बोलूं ये वाली एपिथेलियम आपकी केराटिनाइज्ड है तो इसके ऊपर वाले सेल डेड हो जाएंगे and also they will start depositing keratin protein here, right? तो ये लेयर हो जाएगी आपकी डेड लेयर और इसको हम क्या कह देते हैं, stratum corneum. Stratum corneum, stratum corneum it have keratin, right? इसमें क्या होता है, केराटिन। तो जिस एपिथेलियम में केराटिन होगा that will be keratinized squamous epithelium. So this have what? This have keratin protein, have keratin. तो ये आपके कहां पर मिलता है बेटा? ये आपकी स्किन में मिलता है। ये कहां पर मिलता है? आपकी स्किन में। अब बस ये वाली लेयर हटा दो, बाकी सारा यही रखो। ये कौन सी है? Non keratinized, do not have keratin, it do not have keratin. ये आपको बेटा कहां पर मिलता है? आपको बकल कैविटी में मिलता है। What is buccal cavity? ये जो आपका अंदर वाला चीक लाइनिंग है पूरी, ये एरिया पूरा, ये क्या है आपका बेटा? Buccal cavity. और यहाँ पर आपको कौन सी एपिथेलियम मिलती है? Non keratinised squamous. और कहां पर मिलता है? फेरिंग्स में। फेरिंग्स को जरूर याद रखना है, पुट अ स्टार। एंड ये आपको अपनी ईसोफेगस में भी मिलता है। जो भी लोकेशंस हैं प्लीज इन पे स्टार लगा लेना, क्योंकि इस चैप्टर में क्वेश्चन, मतलब मेनली एपिथेलियल में क्वेश्चन यहीं से आता है। फाइन। सो ये हुआ बेटा आपका स्क्वैमस। दी कौन सा squamous? Not simple, the compound one. कौन सा कंपाउंड है यहाँ पर? ये स्ट्रैटिफाइड है। कौन सा है ये? स्ट्रैटिफाइड। और यहाँ पर बच्चे आपने दो टाइप करी, एक केराटिनाइज्ड और एक नॉन केराटिनाइज्ड। केराटिनाइज्ड स्किन में है, इसमें केराटिन है। What is the function of keratin? क्या करता है ये? वाटर प्रूफ बनाता है स्किन को। क्या करता है? वाटर प्रूफ बनाता है स्किन को and prevent, and prevent mechanical, mechanical abrasion. मतलब आपकी स्किन को मैकेनिकल अब्रेजिंग से बचाता है, तोड़ फोड़ से बचाता है। So this is the function of keratin in your skin. So it's a good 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 one, right? Okay, इसके बाद बेटा आपके पास होती है क्यूबॉइडल। अब हमने एक Epithelium में किया था सिंपल क्यूबॉइडल में कि स्मॉलर डक्ट्स होती हैं जो सलाइवरी ग्लैंड की, पैनक्रियाटिक की, उसमें आपकी सिंपल क्यूबॉइडल होती है। अगर मैं बोलूं बड़ी डक्ट तो बड़ी डक्ट में क्यूबॉइडल है, पर वो कौन सी है? स्ट्रैटिफाइड है, कंपाउंड है। Same criteria, the upper layer of cells have cube like, the upper layer of cells are cube like, right. ये आपको कहां पर मिलती है? Larger salivary and pancreatic duct, and pancreatic duct, right. अगर हम बोलें कि सेल्स लंबे लंबे हैं, टॉल सेल्स हैं, तो वो कौन सी होगी बेटा? कॉलमनार। एक बात याद रखना, यहाँ पर बहुत सारे सेल्स की लेयर है, हम सिर्फ किसको स्पेसिफाई कर रहे हैं? अपर लेयर ऑफ सेल्स को। तो कॉलमनार में क्या होंगे बेटा? टॉल सेल्स। क्या होंगे यहाँ पर? Tall cells, tall cells present, right. ये कहां पर मिलती है? ये मिलती है ducts of mammary glands, ducts of mammary glands. Columnar ciliated क्या होगा? Tall cells with, tall cells with cilia, tall cells with cilia, right. ये कहां पर होगी बेटा? लैरिंग्स में। And what is your larynx? Larynx is your voice box, जिसकी वजह से आपकी मैम आपको बोलकर पढ़ा रही है। So all thanks to your voice box, the sound box भी कह देते हैं, एंड that's your larynx. Pharynx के बाद आता है and it is present above the trachea. Okay, so बेटा ये था आपका stratified. Let's talk about the transitional one. So transitional में मैंने आपको बताया था Transitional Epithelium ऐसी होती है कि it changes its shape, it changes its shape जब आप इसकी स्ट्रेचिंग करते हो। और स्ट्रेचिंग सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? हमारी स्ट्रेचिंग होती है यूरिनरी सिस्टम में। कहाँ पर? यूरिनरी सिस्टम में। सो ये Transitional Epithelium बेसिकली आपके यूरिनरी सिस्टम से एसोसिएटेड है, तो इसीलिए इसका नाम हमने क्या रख दिया? यूरोथीलियम। क्या रख दिया बेटा? Urothelium. Okay, it is the another name of Transitional Epithelium. What is its characteristic feature? The cells changes its shape on stretching, on stretching. जब ये स्ट्रेच होता है, जब ये स्ट्रेच होता है, इसके बेसमेंट मेम्ब्रेन भी स्ट्रेच होगी, और बेसमेंट मेम्ब्रेन किसकी बनी है? फाइबर्स की बनी है, किया था ना, ग्लाइकोप्रोटीन्स की बनी है। तो ये जब बेटा बेसमेंट मेम्ब्रेन स्ट्रेच होती है ना, तो इसकी विजिबिलिटी कम हो जाती है, मतलब हमें दिखती नहीं है। तो इसीलिए लोग कहते हैं कि इसमें बेसमेंट मेम्ब्रेन या तो एब्सेंट है या बहुत कम है। बट एक बात याद रखना, क्या कोई Epithelium बिना बेसमेंट मेम्ब्रेन के सर्वाइव कर सकती है?
नहीं कर सकती। So on stretching the basement membrane disappear, आप बिल्कुल सही टर्म बोल सकते हो। तो यहाँ पर on stretching, on stretching basement membrane disappears, basement membrane disappears. Alright, तो ये जो Transitional Epithelium है ये कहाँ पर मिलती है? एज I have told you ये यूरिनरी सिस्टम से एसोसिएटेड है। तो बेटा ये आपको कहाँ पर मिलेगी? ये मिलेगी renal pelvis, renal calyces, ureters, ureters, urethra, urinary bladder. Okay, so let's see what all these structures are. हो चलो देखते हैं बेटा किडनी कैसी होती है, ये सारे स्ट्रक्चर्स देखते हैं। तो अगर ये आपकी बेटा किडनी है, किडनी के अंदर छोटे-छोटे पिरामिड्स होते हैं, राइट। ये पिरामिड्स, ये पिरामिड्स खुलते हैं कैलिसेस में। अब ये कैलिसेस एक ओपन स्पेस में खुलती है, इसमें इसे हम कहते हैं रीनल पेल्विस। तो बेटा आप इसको ना उसमें भी देख सकते हो अपनी एनसीईआरटी में जो चैप्टर है ना excretory products and elimination, for more detail. अब ये बेटा आगे खुलता है यूरेटर्स में, कहाँ पर? यूरेटर्स में। एंड यूरेटर्स कहाँ खुलता है? यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिनरी ब्लैडर में। और ब्लैडर खुलेगा बेटा आगे एक ओपनिंग से, और इस पूरे एरिया को हम क्या कहते हैं? यूरेथ्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? यूरेथ्रा कहते हैं। फाइन। सो ये सारे स्ट्रक्चर्स हैं, इसमें स्ट्रेचिंग वेचिंग काफी होती है because यहाँ पर यूरिन आता है, तो इसलिए यहाँ पर जो एपिथेलियम है उसे हमने क्या कह दिया? Transitional Epithelium, also known as urothelium. Why? Because ये कहाँ पर होती है? यूरिनरी सिस्टम से एसोसिएटेड है। Next, glandular epithelium. Now let's talk about glands. Alright, तो हुआ क्या, आपके एपिथेलियम के कुछ सेल्स, कौन से सेल? आपके क्यूबॉइडल सेल्स, राइट, तो आपके कॉलुमनार सेल्स, ये कुछ स्पेशलाइज्ड हो गए। क्या हो गए? स्पेशलाइज्ड। और स्पेशलाइज्ड होकर ये कुछ सिक्रीट करने लगे। क्या करने लगे? सिक्रीट। और हमने इनका नाम क्या रख दिया? Glandular epithelium. सो यहाँ पर एक बात याद रखना, these are what? These are the modified cells of epithelium. So some cells, some cells of epithelium gets modified, gets modified and gets modified and start secreting and starts secreting. और वो क्या बन गए बेटा? वो आपकी Glandular Epithelium. अब वो सेल्स कौन से हैं? These cells, they can be the cuboidal one which are cube like, या tall one which are columnar.
ओके, इन दोनों में से कोई भी हो सकता है। अब हमने एक डिफरेंस देख लिया ग्लैंड, एक हमें डिफरेंस पता चल गया बेसिकली कि ये जो Glandular Epithelium है ये क्या चीज़ है और नॉर्मल एपिथेलियम क्या है। फाइन। अब बेटा एक वर्ड हम यूज करते हैं ग्लैंड्स। क्या यूज करते हैं? ग्लैंड्स। यूजुअली जो ग्लैंड टर्म है ना, ये हम मल्टीसेलुलर ग्लैंड्स के लिए यूज करते हैं। पर अगर हम ब्रॉड क्लासिफिकेशन देखें, अगर हम ब्रॉड क्लासिफिकेशन देखें, एपिथेलियम, Glandular Epithelium और ग्लैंड में फर्क क्या है? ग्लैंड हम कंप्लीट ऑर्गन को बोल देते हैं, उसके अंदर जो सेल्स लगे हैं उसे एपिथेलियम बोल देते हैं। फाइन। तो अगर मेरे पास एक सेल है तो क्या मैं उसे ग्लैंड नहीं बोल सकती? मैं उसको भी ग्लैंड बोल सकती हूँ, पर वो बेटा क्या होगी? वो होगी मेरी यूनिसेलुलर ग्लैंड। वो क्या होगी बेटा मेरी? Unicellular gland. तो एक सेल को भी हम ग्लैंड बोल सकते हैं, वेयरएज काफी सेल्स की जो एपिथेलियम है मल्टीसेलुलर, उसको भी हम ग्लैंड बोल सकते हैं। यूनिसेलुलर ग्लैंड जैसे हमने किया था, एक म्यूकस सिक्रीट करता है सेल, जैसे your goblet cell. So goblet cell एक अकेला है और वो क्या कर रहा है? वो सिक्रीट कर रहा है म्यूकस, तो वो क्या हुआ बेटा? Unicellular gland. Whereas multicellular में आपकी आती हैं जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड। ओके, तो इस तरह से आपके ग्लैंड्स बेसिकली एपिथेलियम के कुछ सेल्स के ही बने हुए हैं जो मॉडिफाई हो गए हैं, जो क्या हो चुके हैं? मॉडिफाई हो चुके हैं। ऑलराइट, नेक्स्ट बच्चे, अब आपकी जो ग्लैंड है वो कितने टाइप की होती है? What are the various types of glands? What are the various types of glands? सबसे पहले ये जो मैं आपको क्लासिफिकेशन बता रही हूँ, ये बता रही हूँ कि जो उसका सिक्रीशन है वो अगर वो कैसे पोर कर रहा है, मतलब बाहर कैसे फेंक रहा है। मेरे पास कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स हैं, अब वो जो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं वो अपना सिक्रीशन कैसे बाहर फेंकेंगे, कैसे बाहर फेंकेंगे, उसके अकॉर्डिंग इनको हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। ठीक है, जैसे अगर मैं बोलूं एक ग्लैंड अपना सिक्रीशन अपने में से सीधा ऐसे बाहर फेंक दे रहा है, एक ग्लैंड एक डक्ट के थ्रू चीजें बाहर फेंक रहा है, फाइन। एक ग्लैंड ऐसी है जिसमें दोनों चीजें मिल रही हैं, जो अपना सिक्रीशन बाहर फेंक रहा है ऐसे ही उसको ब्लड उठाकर टारगेट ऑर्गन पर लेके जाएगा, वो आपकी एंडोक्राइन ग्लैंड होती है। जो अपने डक्ट के थ्रू बाहर फेंक रहा है वो आपकी एक्सोक्राइन होती है, जिसमें दोनों पार्ट है वो हेटेरोक्राइन होती है, right. So we have three types of glands here, we have three types of glands here. What are these? We have exocrine gland, we have endocrine gland and we have heterocrine gland. Hetero का मतलब होता है मिक्सचर, क्राइन का मतलब होता है सिक्रीशन। अब बेटा जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है इसमें क्या होगा, अगर ये ग्लैंड है तो ये एक डक्ट के थ्रू अपना सिक्रीशन बाहर फेंकेगा। मान लो ये इसका सिक्रीशन है, ये इस तरह से इसे बाहर फेंकेगा, right. Exocrine gland like your salivary gland.
Like your salivary gland. So आज आपने क्या सीखा? एक्सोक्राइन ग्लैंड्स में क्या होता है बेटा? डक्ट होती है, the ducts are present, whereas endocrine they are ductless. और इनके सिक्रीशन को हम कहते हैं, द सिक्रीशन इज हार्मोन। क्या कहते हैं? हार्मोन। इसमें क्या होता है, अगर ये एक ग्लैंड है, अगर ये एक ग्लैंड है एंडोक्राइन ग्लैंड, ये अपना सिक्रीशन बनाएगा। इस सिक्रीशन को कौन उठाएगा? इसे उठाएगा एक ब्लड वेसल। कौन उठाएगा बेटा? ब्लड वेसल, राइट। अब ये जो ब्लड वेसल है ये इसे उठाकर कहाँ लेके जाएगा? टारगेट ऑर्गन में, टारगेट ऑर्गन में। मान लो बेटा ये आपका क्या है, ये बेटा आपका कौन सा है, ये ग्लैंड आपका मान लो पिट्यूटरी है, ये ग्रोथ हार्मोन निकाल रहा है और ये ब्लड से दैट इज आपके बॉडी सेल में जाएगा और बॉडी सेल्स डिवाइड करेंगे। हेट्रो मतलब मिक्सचर, इसमें एंडोक्राइन, इसमें एंडोक्राइन प्लस एक्सोक्राइन दोनों होता है, राइट। जैसे आपका पैनक्रियास, जैसे आपका पैनक्रियास, पैनक्रियास में इंसुलिन हार्मोन भी बनता है, तो वो पोर्शन बेटा इसका क्या हुआ? एंडोक्राइन। और ये एंजाइम्स भी बनाता है, तो ये बेटा क्या हुआ उसका? एक्सोक्राइन, क्योंकि वो डक्ट से जा रहा है। इसके बाद बेटा आपके पास होते हैं आपके gonads, gonads like testes, ovaries. Testes ovaries को कलेक्टिवली हम क्या बोल देते हैं? Gonads. Gonads they secrete hormones, so it's endocrine part. और डक्ट के थ्रू उनके गिमीट बाहर जा रहे हैं, तो वो उसका क्या हुआ बेटा? Exocrine part. फाइन। तो ये आपकी क्लासिफिकेशन हुई on the basis of how they pour their secretion, pour their secretion, right. Next, next बेटा फिर एक आपकी ग्लैंड्स की क्लासिफिकेशन आती है कि वो अपने में से सिक्रीशन कैसे कर रहा है। सिक्रीशन एक जो सेल है उसका, वो सेल कैसे बाहर फेंक रहा है, ठीक है। यहां पर आपने देखा कि कौन ट्रांसपोर्ट कर रहा है उसे, यहां पर सेल के अंदर जो फैक्ट्री है वो कैसे उसे बाहर फेंक रही है। तो यहां पर हमारे पास ग्लैंड हुआ बेटा तीन टाइप का, तीन टाइप का। एक हुआ एपोक्राइन, एक हुआ मीरोक्राइन और एक हुआ होलोक्राइन, होलोक्राइन, ठीक है। अब एपो का मतलब होता है एपेक्स, एपिकल। अगर ये सेल है, इसके न्यूक्लियस से कुछ एमआरएनए बना, आगे प्रोटीन बना, प्रोटीन ने पैकेजिंग करी, पैकेज करने के बाद सेल का खुद का कुछ पार्ट यहां पर लॉस हो जाएगा, इतना पार्ट, राइट। तो सेल ऐसे पिंच ऑफ होगा बेटा, लाइक this, like this. तो बचेगा क्या? सेल इतना रह गया और जो सिक्रीशन था वो सेल को लेकर बाहर आया। ये क्या है बेटा? सिक्रीशन, ठीक है, ये सेल को लेकर बाहर आया। तो इस चक्कर में सेल का एपिकल पार्ट, ऊपर वाला पार्ट लॉस हो गया। क्या हो गया? लॉस। मतलब जब सेल में से कुछ सिक्रीट होगा तो उसका ऊपर वाला पार्ट सेल का लॉस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पर बेटा आपकी एग्जाम्पल है mammary gland. Mammary gland, mammary gland क्या सिक्रीट करती है? मिल्क। अगर मैं बोल रही हूँ कि उसका एपिकल पार्ट लॉस हो रहा है और मैमरी ग्लैंड का सिक्रीशन क्या है? मिल्क, तो मतलब ऊपर वाला पार्ट साइटोप्लाज्म तो लेके जाएगा, साथ में लेके जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर जो उसका सिक्रीशन है milk, milk will contain the cytoplasm of the cell. Yes, okay. Merocrine में कोई भी पार्ट लॉस नहीं होता। ये सेल है, सेल के अंदर छोटी-छोटी वेसिकल्स बनेंगी जो गोल्जी बॉडी बनाती है, पैकेजिंग करती हैं, और एक्सोसाइटोसिस से ये वेसिकल बाहर आ जाएगी। No part of cell is lost, no part of cell is lost, right. ये नॉर्मल जैसे बेटा आपकी सलाइवरी ग्लैंड है, कौन सी ग्लैंड है? सलाइवरी ग्लैंड है, फाइन। होलो मतलब कंप्लीट, तो इसमें बेटा होलो, होलो का मतलब होता है कंप्लीट, इसमें आपका पूरा का पूरा सेल बर्स्ट हो गया और सिक्रीशन बाहर निकाला, तो सेल ने यहाँ पर कुर्बानी दे दी। क्या दे दी? कुर्बानी, सेल बर्स्ट हो गया, फाइन। तो ये कहाँ पर होता है? आपकी sebaceous gland. What are sebaceous gland? The sebaceous glands are your oil glands, are your oil glands, fine. तो इस तरह से कि how the secretion is produced, how secretion is produced, your glands are of three types. You have apocrine, you have merocrine, and then you have holocrine glands. Okay, next, cell junctions. अब ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। क्या होता है सेल जंक्शन? बेटा ये ना दो सेल हैं जैसे, ठीक है, आपके दो सेल हैं। अब ये दोनों सेल जो हैं, जैसे दो कमरे समझ लो, दो इंडिपेंडेंट रूम हैं। क्या दो इंडिपेंडेंट रूम में अगर एक एक दो सेल अलग अलग बिठा दें, वो दोनों एंजॉय करेंगे? नहीं करेंगे। दो ही कमरे और कुछ नहीं है। अब एक को खाना चाहिए तो वो दूसरे से मांगेगा या बात करेगा, या दोनों को लूडो <laughs> खेलनी है, राइट। तो वैसे ही आपके दो सेल्स इंडिपेंडेंट कभी नहीं रह सकते, उनको आपस में कम्युनिकेशन करना है। तो वहाँ पर इनकी रेस्क्यू के लिए कौन आते हैं? सेल जंक्शंस आते हैं। So what is cell junction? It is the, it is the point of contact, it is the point of contact between, between two cells, between two cells, right? So your cell junction are basically of three types. कितने types के हैं? कितने types के cell junctions हैं बेटा आपके? तीन type के cell junctions हैं, three types. So the first one, the first one is your tight junction, tight junction, जिसे क्या कहते हैं? जोना, जोना ऑक्लूडेंस। दूसरा आपका है gap junction, gap junction, gap junction, और तीसरा है आपका adhering junction, adhering junction, adhering junction. Adhering junction, adhering junction का काम है चीजों को अडहेयर करके रखना, वेयर एज टाइट जंक्शन का काम है एकदम बंद करके रखना। गैप जंक्शन का काम क्या है? गैप जंक्शन का काम है कि यहाँ पर चीजों में दोनों सेल्स के बीच में एक कम्युनिकेशन बनाए रखना कि चीजों का फ्लो हो, राइट? तो बेटा होता क्या है, ये जो आपके Cell Junctions हैं, they are the characteristic feature of epithelium, so इसलिए हम इसे Epithelium में पढ़ते हैं। बट it doesn't mean ये जंक्शन और कहीं नहीं होंगे, they are also present in the muscles, also present in the muscles. अगर मैं अडहेरिंग जंक्शन की बात करूं, इनको हम सीमेंटिंग जंक्शन भी कहते हैं। They act as a, they act as a cement, और दो सेल के बीच में सीमेंट की तरह बने रहेंगे और दोनों को एक जगह पर चिपका के रखेंगे। ये बेटा तीन तरह के होते हैं। एक है जोना एडहेरेंस, जोना एडहेरेंस, एक है बेटा डेस्मोसोम्स, डेस्मोसोम, जिसको हम मैक्यूला एडहेरेंस भी कह देते हैं, मैक्यूला एडहेरेंस भी कह देते हैं। And next we have hemidesmosome, hemidesmosome, right. Next आपका जो गैप जंक्शन है वो मैंने क्या बताया, गैप जंक्शन दो सेल में कंटिन्यूटी रखेगा। जैसे दो आपके रूम है उनके बीच में एक डोर और आराम से चीजें आ जा सकती हैं। So they will maintain, they will maintain the continuity, continuity between the cytoplasm, between the cytoplasm of two cells, of two cells, and allow, and allow the passage of, Large and small molecules and ions, and ions. तो इससे बेटा क्या-क्या पास हो सकता है? कुछ छोटे, कुछ थोड़े से बड़े मॉलिक्यूल एंड आयंस इससे पास हो सकते हैं। टाइट जंक्शन की अगर बात करूं, वो भाई जिद्दी है, ये कहेगा ना कुछ नहीं जाना, तो ये क्या करेगा? It will prevent, it will prevent the leakage of, leakage of substances, leakage of substances, right? तो अब बेटा हम इनको देखेंगे with the help of a diagram. Imagine करो this is your cell 1 and this is your cell 2, okay, ये सेल 2 है। अब बच्चे ये सेल 1 लिख देते हैं, इसे सेल 2। जब भी अगर मैं टाइट जंक्शन की बात करूंगी तो Epithelial Tissue में एपिकल सरफेस ऊपर की तरफ आपको कौन सा जंक्शन मिलेगा? Tight junction. टाइट जंक्शन कैसे बनता है? By the fusion of plasma membrane. दोनों सेल्स की प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूज कर जाती है। क्या कर जाती है? फ्यूज कर जाती है। फाइन। इसके बाद बेटा आपके पास जो जंक्शन आएगा वो आपका आएगा जोना एडहेरेंस, लाइक दिस, ठीक है। ये दोनों की क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। और ये जोना एडहेरेंस में मैंने कहा था ये सीमेंटिंग जंक्शन है। कौन सा सीमेंटिंग है? तो यहां पर एक प्लाक होगी, प्लाक होगी ईंट की तरह, ये प्रोटीन की बनी होती है। यहां पर बेटा क्या होगी? एक प्लाक होगी, राइट। और कुछ यहां पर फाइबर्स होंगे। क्या होंगे यहां पर? फाइबर्स होंगे, राइट। तो ये आपका कौन सा जंक्शन हुआ? जोना एडहेरेंस, जोना एडहेरेंस। इसके बाद बेटा जो जंक्शन आएगा ये किसका बाप है? ये जोना एडहेरेंस का बाप है। इससे भी मोटी प्लाक, इसने तो कसम खाई है दोनों को जोड़ कर रखेगा सेल्स को। तो ऐसे मोटी प्लाक होगी और भी, और फाइबर्स होंगे। क्या होंगे? फाइबर्स। और बीच में कुछ प्रोटीन्स भी होंगे, इंटरसेलुलर प्रोटीन। इंटर का मतलब होता है दो सेल के बीच में, राइट। और इन प्रोटीन का नाम क्या है? कैडहेरिन प्रोटीन, कैडहेरिन। तो ये हुआ बेटा आपका डेस्मोसोम, डेस्मोसोम जिसे मैक्युला एडहेरेंस भी कहते हैं, और ये देखने में डिस्क जैसा होता है, डिस्क लाइक। उसके बाद बेटा आपके पास क्या आते हैं? Gap junction, which are formed of proteins known as connexin protein. कौन से प्रोटीन? कोनेक्सिन।
कोनेक्सिन प्रोटीन, और बीच में जैसे मान लो छह कोनेक्सिन प्रोटीन है आपके पेन की तरह, उन्होंने ऐसे ऐसे करके टनल बनाई हुई है, और ये टनल जो है ये आपका क्या बनाता है बेटा? गैप जंक्शन, गैप जंक्शन। इससे चीजें आराम से पास कर सकती हैं, कर सकती हैं। फिर यहाँ पर कई बार इंटरडिजिटेशंस आते हैं, मतलब ऐसे सरफेस एरिया बढ़ेगा ना अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसी होगी, और इस तरह से दोनों सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और ये ऐसे फिक्स्ड है ताकि वो सेल एक दूसरे पे क्रिस क्रॉस रहे, जैसे बंधन होता है ना, बिल्कुल ऐसे बंधे हुए हैं शादी के बंधन की तरह। तो ये क्या है बेटा? इंटरडिजिटेशन, इंटरडिजिटेशन। अब नीचे सेल के क्या होता है बच्चे? सेल के नीचे होती है बेसमेंट मेम्ब्रेन। यहाँ पर क्या होती है? ये है बेसमेंट मेम्ब्रेन। अभी ये जो मैंने जंक्शन बताए, ये सारे जंक्शन दो सेल के बीच में है, वेयरएज जो बेसमेंट मेम्ब्रेन वाला है ये कौन सा जंक्शन होगा? मतलब a junction between a cell and a basement membrane is your hemidesmosome. इसमें क्या होगा? हेमी मतलब हाफ, तो ये आधा डेस्मोसोम जैसा है। इसमें बेटा यहाँ पर प्लाक होगी और कुछ प्रोटीन्स होंगे। क्या होंगे? कुछ प्रोटीन्स लाइक दिस, राइट। इस जंक्शन को हम क्या कहते हैं? Hemidesmosome, hemidesmosome. So it's a junction between a cell and a basement membrane. तो इस तरह से बेटा आपके सारे जंक्शंस होते हैं। अगर आपको ये थोड़ा टफ लगता है, इसमें आप कुछ कुछ पॉइंट्स याद कर सकते हो, इट्स जस्ट फॉर आपको दिखाने के लिए कैसे होते हैं। बट जो मेन आपको मस्ट याद करना है इसमें वो है ये, इसमें से क्वेश्चन आता है द डेफिनेशंस। ऑलराइट, सो ये था बेटा आपका Cell Junctions. Alright, so this was it about your epithelial tissue. हम नेक्स्ट क्लास में और tissue करेंगे and also will solve some questions. Take care, bye bye.